हेलो एबरिबन आई वेल्कम यून दिस वीडियो आज हम लोग सॉल्व करेंगे वेल्यू बेस्ट कोस्टेंज और परसंटेज एंड इस अप्लिकेशन चैप्टर फाइप और इस चैप्टर के और भी जो वक्षिट्स है उसका सॉलोशन का वीडियो लिंक आपको बिल जाएगा वहां से भी आप जा सकते हैं देखिए फर्स्ट कोस्टन हम लोग देखेंगे क्या कहा गया है देखिए अन एंजियो एंजियो का पूरा नाम क्या हो किया ना नन गॉर्मेंट और्गनाइजेशन ओके वर्किंग फोर्ट दो फ्लाड रिलीफ फंड रूपीज एटी थाउजेड तो एंजियो कितना रूपीज कलक्ट किया है एटी थाउजेड फ्रॉम डिफरेंट सोसाइटीज फोर लोकलेटी ओके अलग अलग सोसाइटी से वह इतना रूपीज को कलेट करता है अब देखिए आगे कोशन क्या कहा गया है 65% अप दिस अमा को खरिदने में कितना अमाउंट स्पेंट हो गया 65% स्पेंट कर दिया गया है अब आगे क्या कहा गया है रेस्ट अप दा अमाउंट वाज स्पेंट ओन प्लॉशेज फोर दा अफेक्टेड पीपल अब जो पीपल अफेक्टेड है उसके लिए क्लॉश भी परचेज किया जा रहा है कितना अमाउंट से तो जो रेस्ट अमाउंट बच गया उससे अब यहां पर कुश्चन अपना आएगा वाट एमाउंट वाज स्पेंट ओन ग्रोशरी आइटम्स पहले फिर यहां देखिए दफ्लॉड अफेक्टेड विक्स टीम्स वर वेरी थैंक्वूर टू दा एंजियो मेंबर्स तो हम लोग को कुश्चन जनरली यहां से पुछा गया है वाट एमाउंट वाज स्पेंट ओन ग्रोशरी आइटम्स तो ग्रोशरी आइटम्स पे कितना अमाउंट खर्च हुआ तो आप यहां देखिए हम लोग किलियर लिखा हुआ है कि ग्रोशरी आइटम पे 65% एमाउंट स्पेंट हो रहा है कितना का तो जितना एमाउंट कलेक्ट हुआ है उसका 65% स्पेंट हो रहा है तो हम लोग सिंपली 80,000 का 65% निकालेंगे और वो अपना अंसर होगा ए नम्मर का हम लोग लिखेंगे अमाउंट स्पेंट ओन ग्रोशरी आइटम इक्वल टू 65% परसेंट ओफ रूपीज 80,000 ओके शुकि 80,000 टोटल कलेक्ट हो रहा है और उसका 65% स्पेंट हो रहा है कि इस पे ग्रोशरी आइटम पे ओके अब हम लोग परसेंटेज को हम लोग फ्रैक्श इन्टू मल्टिप्लिकेशन और कितना तो रूपीज 80,000 यहाँ पे पूट कर लेंगे अब लोग सिंपली इसको डिवाट कर लेते हैं तो देखिए 0 से 0 कैंसल हो जा रहा है और अपना क्या आजाता है रूपीज यहाँ पे आजाएगा 65 इन्टू 800 ओके अब इसको हम मल्ट इस रिस आइटम पे बी नंबर में हम लोगों कोर्शन कर गया है राइट एनिट टू राइट इनिट टू मोर वेज इन वीच यू केन हैप दा फ्लाइट अफक्टेट विक्टिम्स तो जो बेक्ति फ्लाइट से अफक्टेट है उसके लिए हम लोग और क्या है एल्प कर सक सकते हैं तो लोग लिखेंगे डौनेटिंग क्लोफे फूट टेट्स ब्लेंकेट इस एकेतों के हम डॉनेट करेंगे क्या करेंग tirar गया करेंगे तो विंटर सीजन में मानव सेवा समीति क्या नाम है संगठन का मानव सेवा समीति decided to distribute blankets and shawls to some poor people of a locality किसी में जो पीवर पीपल है उसके लिए क्या डोनेट करना चाह रहा है blankets and shawls अब आगे बात करते हैं टोटल आफ रूपी टोटल आफ वन हंडेट फिप्टी packets were distributed और कितने packets distribute हुए तो वन हंडेट फिप्टी packets distribute किये गए ओके आप देखिए 74% of the poor people received shawls तो shawls कितने लोग receive कर रहे है 74% ओके next देखिए the poor people and the other got blankets और जो rest बज जाते हैं उसको क्या मिलता है blankets मिलता है ओके the poor people were very happy with the shawl and blanket तो shawl और blanket मिलने के बाद poor people क्या हुए ना बहुत happy बहुत खोस होगी ओके अब हम लोग से कहा गया है how many blankets were distributed तो कितने blankets distribute हुए यह हम लोगों से पूछा जा रहा है और दुसरा question है name two more items that you have donated to any poor person तो पहले हम लोग a number को solve कर लेते हैं उसके बाद b number को भी लिखेंगे हम लोग लिखेंगे total number of packets तो total number of packets कितने हैं 150 अब इस से percentage of solve solve कितने डिस्टिबिट हुए तो 74% of the poor people receive solve तो 74% हो गया solve का तो percentage of blankets क्या हो जाएंगे गौर कीजिए total hundred होएंगे ना hundred percent minus 74 तो यह कितना आपना आजा रहे देखिए यह आजा रहे 26% तो जो blankets का कितना percentage हो गया 26% इसका मतलब यह हो गया हम लोग यहां पे लिख सकते हैं number of blankets that were distributed तो इसमें हम लिखेंगे 26% of 150 क्यों चुकि 150 packets हैं हो इसमें से मेरा solve और blanket दोनों सामिल है तो solve का percentage हो गया 74 तो इसका मतलब blanket का कितना percentage हो गया 26% ओकि दोनों मिला के 100% होना चाहिए तो 26% of 150 अब इसको हम solve कर लेते हैं तो यह क्या हो जागा देखिए यहां पर हम लोग solve करेंगे तो यह 10-10 हम लोग cancel कर लें और 5 से यहां पर 53050 और 52010 इसके बाद फिर देखिए यह 2 से divide हो जागा 13 times में तो इसका मतलब क्या हो गया 13 थिरिजा 39 ओके तो 39 क्या आगया अपना blankets जो people receive किये तो हम यहां पर लिखेंगे 35 blankets ओके इस दा answer अब बी नम्मर का question क्या रखिए नेम टू मोर आइटम्स दाट यू है डोनेटेट टू एन पूर परसन आपने कभी किसी पूर परसन को दिया है को ऐसा आइटम होके उसके बारे में यहां पर जीकर करना है तो जरूर आपने दिया होगा तो आप दिये हैं तो आप लिखेंगे उसको आप यहां पर लिख सकते फूट पैकेट मेडिसीन आप लिख सकते हैं तो यह तो थे हमारे कोसेंस दो दोनों हम लोग सॉल्व कर लिए भेलो बेस कोसेंस के तो आई हॉप इस वीडियो विडियो विल हैल्फुल फोर यू तो प्लीज लाइक दिस वीडियो और शेयर विद अदर्स एंडू सम मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजी और बेल आइकन को भी दबाएं ताक के आगे आने वाले विडियो उसके जानकारी आपको मिलती रहे थैंक्स वर वाचिंग है वे गलोरियस डे आहेट